दोस्तों, एक बार फिर किसान सड़कों पे आ गए हैं और उनका आंदोलन काफ़ी तेज़ हो गया है। उनकी कोशिश है कि वो राजधानी दिल्ली में आएँ और वहाँ पे धरना दें और अपनी जो मांगे हैं, उनके जो मुतालबात हैं, उनको पूरा करवाने के लिए सरकार पर जोर दें। और उनकी मांगे आप जान ही रहे हैं कि वो एमएसपी यानी मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो है, वो चाह रहे हैं कि सरकार इसकी कानूनी ज़मानत दे, मगर सरकार और उसकी जो लॉबी है वो इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं है। और जब किसान मार्च करते हुए दिल्ली की तरफ बढ़ रहे थे तो आपने देखा कि उनके खिलाफ किस तरह से वहशियाना ताकत का इस्तेमाल किया गया और उनकी राहों में न सिर्फ पत्थर और बैरिकेड लगाए गए बल्कि कीले भी ठोक दी गई। यह सब मंजर आप या जब हम देख रहे हैं तो दिल को बहुत तकलीफ होती है कि क्या जमहूरियत में अपनी मांगों को, अपने मुतालबात को, अपनी बातों को रखने का क्या स्पेस सब ख़त्म हो गया है। और इसी बीच मुझे गांधी जी की याद आई, बाबाए कौम महात्मा गांधी की, और उनकी तहरीर को, उनकी राइटिंग्स को अगर आप पढ़ें तो एक चीज़ जो बिल्कुल वाज़े, बिल्कुल खुल के सामने आती है कि गांधी जी बार बार ये कहते थे कि अगर कोई कानून, अगर कोई पॉलिसी कोई हुकूमत बनाती है और उस पॉलिसी, उस कानून को अगर उनका दिल, उनका ज़मीर कबूल नहीं करता है या उनको लगता है कि ये पॉलिसी गलत है, उनके लिए काबिल कबूल नहीं है, तो गांधी जी इसके ख़िलाफ़ सिविल नाफरमानी या फिर जिसको हम अंग्रेज़ी में कहते हैं Civil Disobedience करने के लिए वो बिल्कुल तैयार हो जाते थे। और गांधीयाई जो फ़लसफ़ा है, गांधीयाई जो Passive Resistance यानी गैर फ़आल मुज़ाहमत का जो तरीक़ा है, उसकी दो बातें बहुत ही अहम हैं कि गलत कानून, गलत चीज़ के ख़िलाफ़ आवाज़ बुलंद करनी है, हुकूमत की जाबिराना और गलत पॉलिसी का विरोध, उसकी मुखालफत करनी है। और दूसरी बात यह है कि जब आप अपनी तहरीक चलाएं और जब आप गलत के ख़िलाफ़ बगावत करें, सिविल नाफरमानी करें, उसके ख़िलाफ़ एहतजाज और विरोध करें, तो आपका जो तरीक़ेकार यानी जो आपकी स्ट्रेटजी और जो आपकी मेथड होनी चाहिए वो बिल्कुल पीस, शांति और अमन पे मबनी होनी चाहिए। यानी आपकी कोशिश नहीं होनी चाहिए कि आप किसी दूसरे को तकलीफ दें। और गांधी जी यहाँ तक कह रहे हैं, हिंद स्वराज जो कि 1909 में जो एक छोटी सी किताब है, बहुत ही अहम किताब है, गांधी जी की पूरी जो बातें हैं वो इस छोटी सी किताब के अंदर में आप उसको समझ सकते हैं। इस किताब में गांधी जी ने Passive Resistance के चैप्टर में, हिंद स्वराज किताब में उन्होंने इस बात का जिक्र किया है कि गलत और ख़राब कानून बनाने वालों के खिलाफ भी गांधी जी की कोई निजी या ज़ाती दुश्मनी नहीं है। उनके खिलाफ वो किसी तरह से तशद्दुद और किसी तरह से उनको नुकसान पहुंचाने के बारे में वो सोच ही नहीं सकते। यानी गांधी जी की जो बातें हैं वो ये है कि हमें बुराई से लड़नी है, हमें किसी इंसान से से अदावत या दुश्मनी करने की ज़रूरत नहीं है। तो इन तमाम बातों को ध्यान में रखकर मैंने इनकलाब अखबार, जो कि उर्दू का बहुत ही मशहूर अखबार है, उसके लिए मैंने आज 20 फरवरी 2024 को एक मजमून जो है मेरा आज शाया हुआ है, आज पब्लिश हुआ है इनकलाब अखबार में, जिसका उन्वान यानी उसका टाइटल है गांधी के मुल्क में किसान। यानी अब गांधी जी जो हैं उनके मुजस्समा पे गुलपोशी करते हैं अरबाब इक़्तिदार जो रूलिंग क्लासेस हैं, लेकिन उनकी बातों को मानने के लिए वो तैयार नहीं है। और, और जो अन्नदाता हैं, जो अनाज पैदा करते हैं, जो गल्ला पैदा करते हैं, जिनकी वजह से हमें दो रोटी मिलती है, हम जिंदा हैं, उन्हीं के ऊपर ज़्यादती की जा रही है, उनको मारा और पीटा जा रहा है, पुलिस का इस्तेमाल किया जा रहा है। और जरा सोचिए कि वही पुलिस जिसकी सैलरी, जिसकी तनख्वाह कोई लीडर की जेब से नहीं जाता, किसी सियासतदान की जेब से नहीं जाता, बल्कि वही आम अवाम, वही किसान से और दूसरे लोगों से, मजदूर से जो टैक्स लिया जाता है, उसी से पुलिस आ, को तनख्वाह मिलती है और उसी पुलिस का इस्तेमाल आम आदमी के खिलाफ किया जा रहा है, किसान के खिलाफ किया जा रहा है, क्योंकि वो बाजारवाद को, वो उसका वो उसकी मुखालफत कर रहे हैं और वो कह रहे हैं कि ज़राअत यानी कृषि यानी एग्रीकल्चर जैसे इंपॉर्टेंट और अहम तरीन शोबे को किसी भी सूरत में जो है बाजार के हवाले नहीं करना चाहिए। सरकार को चाहिए कि वो किसानों से एमएसपी पे अनाज खरीदे, किसानों को एक गारंटी दे कि हम आपको इस कीमत पे हम आपसे अनाज खरीदने के लिए तैयार हैं, जिसकी वजह से किसानों के अंदर में एक कॉन्फिडेंस आएगा कि अगर उन्होंने कई महीने तक मेहनत की है, अगर उन्होंने खून पसीना बहाया है, उन्होंने खाद बीज और दीगर चीज़ों को खरीदा है, अगर आबपाशी की है उसने, उन्होंने अगर इरिगेशन किया है, तो उनका जो उनकी जो कोशिश होगी वो रायगा नहीं जाएगी, बल्कि सरकार उनकी हिमायत के लिए साथ में खड़ी है। लेकिन सरकार, बहुत बदकिस्मती की बात है कि सरकार किसान और मजदूर का साथ देने के बजाय किसान जो है बड़े बड़े ताजिरों और सरमाएदारों का साथ देने के लिए आगे आती है और मीडिया की मदद से गलत गलत बातों को फैलाया जाता है। तो मैंने इसी तमाम सियाक को ध्यान में रखकर गांधी जी का जो जो कंसेप्ट था, गांधी जी का जो फलसफा था, जो कि सिविल नाफरमानी का जो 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 फलसफा था, जो सत्याग्रह का फलसफा था, और जो Passive Resistance जिसको हम कहेंगे गैर फ़आल मुज़ाहमत का जो उनका तरीका था, उसी तरीके पे आज किसान चल रहे हैं, यानी गलत कानून का विरोध कर रहे हैं, गलत कानून की मुखालफत कर रहे हैं, मगर उनकी अदावत, उनकी दुश्मनी किसी के खिलाफ नहीं है। उल्टे जो सरकार है, हिंदुस्तानियों की चुनी हुई सरकार है, अपनी सरकार है, कोई अंग्रेजों की सरकार नहीं है, वो सरकार अपने ही किसानों के ऊपर पे लाठी आंसू के गैस दाग रही है। तो गांधी जी ने हिंद स्वराज में ही एक बहुत ही अहम बात कही है कि अगर आवाम के दिलों में गलत कानून के खिलाफ अगर बोलने का, उनके खिलाफ मुजाहमत करने का जज्बा नहीं पाया जाता हो, या इस तरह के जज्बे को अगर दबा दिया जाए और इसके लिए स्पेस न दिया जाए और लोग हुकूमत की हर बातों को बर्दाश्त करने के लिए मजबूर हो जाए, तो इस सूरत में गांधी जी कह रहे कह रहे हैं कि वो हुकूमत किसी की भी हो, उसके हुक्मरान कोई भी हो, वो हुकूमत जो है वो विदेशी हुकूमत है, वो फॉरेन रूल है, और वो हुकूमत गैरों की हुकूमत है, वो आवाम मुखालिफ हुकूमत है। यानी जमहूरियत की पहचान जो गांधी जी बता रहे हैं वो सबसे अहम यह है कि जहां पे आवाम अपने हुकूक को लेके बिल्कुल तैयार रहे, अपने हुकूक को लेके बिल्कुल संजीदा हो, अपने हुकूक को लेकर बेदार हो और अपने हुकूक को लेके सड़कों पे आए और पुरअमन तरीके से अपनी बातों को आ, बातों को रखें और गलत को गलत कहें और हुकूमत के किसी भी जाबिराना और किसी भी गलत और काले कानून की मुखालफत करें। और ये जो मुखालफत है, जो ये विरोध है, जो ये एहतजाज है, ये बिल्कुल सदाकत, सच्चाई, मोहब्बत, लव, और गैर तशद्दुद, अदम तशद्दुद जो तरीक़ाकार हों, जो नॉन वायलेंस पर बेस्ड होना चाहिए। तो इन तमाम बातों को ध्यान में रखकर मैंने आज के रोज़ इनकलाब में जो मजमून लिखा है उसको मैं चाह रहा हूँ कि आपके सामने मैं उसे पढ़ दूँ, ताकि जो कुछ हमारे दोस्त उर्दू रस्मुल ख़त को पढ़ नहीं सकते हैं लेकिन उर्दू को बखूबी समझते हैं, उन तक भी ये बात पहुंच जाए। तो मैं मजमून इनकलाब वाला आपके सामने पढ़ने का आपसे इजाज़त चाहता हूँ। मजमून का जो उन्वान है, जो टाइटल है, शीर्षक है, गांधी के मुल्क में किसान। मैं पढ़ रहा हूं मजमून। भारत जैसी दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत के अरबाब इख्तदार किसानों के छोटे मगर वाजिब मुतालबात को मानने के लिए तैयार नहीं है। जो किसान खेतों में अपना खून और पसीना बहाते हैं और आवाम के लिए अनाज पैदा करते हैं, उनके मुकाबले उन्हीं आवाम के पैसे से तनख्वाह पाने वाली पुलिस को खड़ा किया जा रहा है, जो उन पर बेरहमी से लाठियां बरसा रही हैं और उन पर आंसू के गोले दाग रही है। बाबाए कौम महात्मा गांधी के मुल्क में किसानों के खिलाफ खुलेआम दरिंदगी का मुजाहरा किया जा रहा है। यह जोर और जबरदस्ती का राज महज ज़राअत को बाजार के हवाले करने की खातिर किया जा रहा है। यह बात मुल्क के अरबाब इख्तदार और मीडिया के लोग अक्सर फरामोश कर देते हैं कि जमहूरियत और आमरियत में बुनियादी फ़र्क यह है कि जमहूरियत में किसी एक की मनमानी नहीं चल सकती। जमहूरी तर्ज़ निज़ाम में लोगों के न सिर्फ ख़यालात अलग अलग होते हैं बल्कि उनके मफादात भी कई मवाक़े पर जुदा होते हैं। लिहाजा जमहूरी हुकूमतों को न सिर्फ इख्तलाफ़ राय का एहतराम करना चाहिए बल्कि पॉलिसी साजी के वक्त कमज़ोर से कमज़ोर आवाज़ को भी सुनना चाहिए।
इसके बरक्स आमरियत एक ऐसा आवाम मुखालिफ निज़ाम है जहां हुक्मरानों और सरमायादारों के मफादात को ही कौमी मफाद बनाकर पेश किया जाता है और उनसे ज़रा भी इख्तलाफ करने वालों के ख़िलाफ़ सख्त कार्रवाई की जाती है। हालांकि हमारे मुल्क में जमहूरियत बची हुई है, मगर जिस तरह से किसान तहरीक को कुचलने की कोशिश की जा रही है वह तशवीश का बायस है। बीजेपी के ज़ेर क़यादत हुकूमतों ने दिल्ली मार्च कर रहे किसानों की राह में कीले बिछाई हैं और लातादाद बैरिकेड को खड़ा किया है। वह इस बात की अलामत है कि अरबाब इक़्तिदार के नज़दीक गांधी के उसूलों की अब कोई ख़ास अहमियत नहीं बची है। पूरी ज़िंदगी गांधी ने इस बात पर जोर दिया है कि जो कानून उनके ज़मीर के खिलाफ हो उसे वह हरगिज़ भी तस्लीम नहीं करेंगे और उसके खिलाफ पुरअमन तरीके से एहतजाज करेंगे। उसी तरह अगर हुकूमत ने कोई ऐसी पॉलिसी बनाई जो आवाम के मफाद में नहीं है तो गांधी उसको मानने के लिए तैयार नहीं होंगे और वह उसकी मुखालफत करेंगे, ख्वाह उन्हें जो भी सज़ा झेलनी पड़े। हक और इंसाफ की खातिर जहां हुकूमत की सिविल नाफरमानी करने के लिए वह तैयार हैं, वहीं उन्होंने यह भी वाज़ेह कर दिया कि नाइंसाफ़ी के ख़िलाफ़ उनके एहतजाज में किसी भी किस्म के तशद्दुद और ज़ोर ज़बरदस्ती की कोई जगह नहीं है। किसी दूसरे को नुकसान पहुंचाकर गांधी अपनी बात मनवाने के मुखालिफ हैं। गांधी जी खुद को तकलीफ दे सकते हैं, मगर वह दूसरों को तकलीफ देने का तसव्वुर भी नहीं कर सकते। उनके अदम तशद्दुद तहरीक में न तो कोई दुश्मन है और नो और न ही उनके दिलों में किसी को दुख और दर्द देने की कोई मंशा है। मगर गांधी किसी भी काले कानून को मानने के लिए तैयार नहीं है और ना ही वह किसी नाइंसाफी के सामने खामोश रहने को तैयार है। गांधी जी के मानने वालों ने अपनी इसी फिक्र और तहरीक को अदम तशद्दुद से मौसूम किया। तभी तो गांधी ने खुद को गैर फ़आल मुज़ाहमतकार कहा, क्योंकि वह गलत कानून की हमेशा मुखालफत करते रहे हैं। मगर उनकी यह कोशिश कभी नहीं रही कि गलत कानून बनाने वाले किसी शख्स को नुकसान पहुंचाया जाए। गांधी ने मजीद कहा कि सच्चा गैर फ़आल मुज़ाहमतकार वही है जो हकीकत की तलाश में है, जो माल और दौलत की जमाखोरी में यकीन नहीं रखता, जो झूठी तारीफ और इनामात के पीछे नहीं दौड़ता। मुखलिस गैर फ़आल मुज़ाहमतकार की सबसे बड़ी पहचान यह है कि वह कभी भी जाबिर हुकूमत के जाबिराना कार्रवाई से नहीं डरता और न ही चोट के खौफ से पीछे हटता है। जख्म और मौत की परवाह किए बगैर वह हक गोई के रास्ते पर हमेशा गामजन रहता है और गलत पॉलिसी की मुखालफत में आखिरी सांस तक डटा रहता है। साल 2009 में गांधी जी ने एक छोटी मगर बहुत ही अहम किताब लिखी जिसका नाम हिंद स्वराज है। इस किताब में गांधी का पूरा फलसफा मौजूद है। इसी किताब में मुजाहिद आज़ादी गांधी जी ने गलत कानून के खिलाफ सिविल नाफरमानी की अहमियत पर जोर दिया और कहा कि सही मानों में आज़ादी तभी मुमकिन है जब आवाम के दिलों में गैर फ़आल मुज़ाहमत का जज्बा भरा हुआ हो। अगर यह जज्बा नहीं पाया जाता तो चाहे जैसी भी हुकूमत हो, वह हुकूमत आवाम की नहीं बल्कि आवाम मुखालिफ हुकूमत है। आज मुल्क में किसान वही कर रहे हैं जिसका दर्स महात्मा गांधी ने दिया है। किसान ज़राई कवानीन के खिलाफ आवाज बुलंद कर रहे हैं। उन्हें मालूम है कि हाल के सालों में बने तीन ज़राई कवानीन ज़राअत और किसानों को सरमायादारों के रहमो करम पर छोड़ने की साजिश है। अफसोस कि गांधी के मुल्क की सरकारें किसानों की बातों को सुनने और आवाम के हक में फैसला देने के बजाय ताकत का वहशियाना इस्तेमाल कर रही है। वहीं मुल्क का मेन स्ट्रीम मीडिया अनाज पैदा करने वालों की ही शबीह खराब कर रहा है और बाजार की जबान बोल रहा है। मीडिया उन बातों को छुपा रहा है कि ज़राई कवानीन का असल मकसद ज़राअत में तकनीक को लाना नहीं, बल्कि खेत और गल्ला पर बड़े सरमायादारों का हक जमाना है। यह भी कि भारत जैसी बड़ी आबादी वाले मुल्क में ज़राअत को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता और ना ही इसे बाजार के हवाले किया जा सकता। याद कीजिए, कोरोना के दौर में जब दीगर शोबों ने अपने हाथ खड़े कर दिए थे, उस वक्त ज़राअत ने ही लोगों की ज़रूरतों को पूरा किया था। ज़राअत से मुल्क के करोड़ों लोगों को रोजी मिलता है और खेती किसानी से ज्यादातर लोगों को दो वक्त की रोटी मिलती है। अगर काश्तकारी को भी बाजार के हवाले कर दिया गया तो गरीब को दो वक्त की रोटी भी नहीं मिल पाएगी। फिर मुल्क के अमन व अमान पर खतरा छा जाएगा। ऐसा भी खदशा है कि फिर यह देश अनाज के लिए दूसरे मुल्कों के सामने मोहताज बनकर खड़ा हो जाएगा। जरूरत इस बात की है कि ज़राअत के हलके में सरकार तवज्जो दे और बिजली, पानी, खाद, बीज और दीगर सहूलियतें किसानों को फराहम करे और मजदूरों के मफाद का भी ख्याल रखें। साथ ही साथ सरकार को चाहिए कि वह किसानों के फसलों के लिए एमएसपी की जमानत दे और उनके कर्ज को मुआफ करे। एमएसपी का मतलब है कि हुकूमत किसानों से कम अज कम इमदादी कीमत देकर फसल खरीद ले। अगर एमएसपी को कानूनी जमानत नहीं दी गई तो किसान अपने गल्ले को कौड़ी के दाम बाजार में बेचने पर मजबूर होंगे। फिर जैसे ही किसानों से अनाज सरमायादारों के गोदामों में पहुंच जाएगा, वैसे ही सरमायादार अनाज की कीमतें कई गुना बढ़ाकर बाजार में बेचने लगेंगे। 1990 के बाद जब नई इख्तिसादी पॉलिसी अपनाई गई, तब से साबिका हुकूमतों ने ज़राअत को नज़रअंदाज किया। अगर आज गांधी हमारे दरमियान होते तो वह किसानों के साथ खड़े होते और उनके हुकूक की खातिर हुकूमत वक्त की पॉलिसी की सिविल नाफरमानी करते।